सभी को नमस्कार। आज मैं एक विषय के बारे में साझा करने जा रहा हूं। कमर पीठ दर्द के लिए योगासन, yoga for back pain. यदि आपको पीठ दर्द से राहत पानी है तो यह 10 मिनट का शुरुआती योग सीक्वेंस विशेष रूप से डिजाइन किया गया है। कृपया किसी भी व्यायाम कार्यक्रम की शुरुआत करने से पहले अपने चिकित्सक से परामर्श करें, खासकर अगर आपके पास कोई मौजूदा स्वास्थ्य समस्या है। चलिए शुरू करते हैं। एक मार्जरी आसन, कैट काउ पोजीशन। अपने हाथों और घुटनों पर टेबल टॉप की स्थिति में आएं। अपनी पीठ को आर्च करते हुए और इसे गोलाकार करें, जैसे कि आप अपने हाथों और अपने पैरों के ऊपर से फर्श को नीचे धकेलते हैं। ये आसन रीढ़ की हड्डी को मालिश करने में मदद करता है, जबकि पीठ और धड़ को स्ट्रेच करता है। दो अर्धमत्स्येंद्रासन, स्पाइनल ट्विस्ट योगा। अपने बाएं पैर को सीधे रखें और अपना दाहिना पैर को मोड़ो ताकि आपका पैर सपाट रहे। सहायता के लिए अपने पीछे जमीन पर अपना दाहिना हाथ रखें और बाएं हाथ की कोहनी को दाहिने घुटने पर रखें। अर्धमत्स्येंद्रासन से रीढ़ की हड्डी मुड़ती है और रीढ़ की हड्डी के लिए बेहद लाभदायक होता है। तीन अधोमुख श्वानासन, डाउनवर्ड डॉग पोज। अपने हाथों और पैरों के बल आएं और शरीर को एक मेज की स्थिति में लाएं। सांस छोड़ते हुए कमर को ऊपर उठाएं। अपने दोनों हाथों को सीधा खड़ा रखें। अधोमुख श्वान की अवस्था में बने रहें। चार पाश्चिमोत्तानासन, सीटेड फॉरवर्ड फोल्ड। बैठकर अपनी पीठ को आगे की ओर झुकाएं। यह आसन पीठ के दर्द का इलाज करने में मदद कर सकता है। पांच बालासन, चाइल्ड्स पोज। अपने हाथों और घुटनों पर बैठें। अपनी पीठ को धीरे से नीचे झुकाएं, जैसे कि आप अपने बच्चे के रूप में बैठ रहे हों। अपने हाथों को आगे बढ़ाएं और फिर अपनी छाती को अपने घुटनों पर धकेलें। धीरे से सांस छोड़ें और ध्यान रखें कि आप शांत और सुकून से बैठे हैं। यह आसन आपकी पीठ की हड्डी को राहत पहुंचाने में मदद कर सकता है।
देखने के लिए धन्यवाद। कृपया Like करें, Share करें और Subscribe करें। आशा है आपको हमारी यूट्यूब श्रृंखला पसंद आई होगी। जल्द ही अगले वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए अलविदा।